नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी हमें एक आज ऐसी साइट पे जाना है जहाँ पे करीब सात फीट तक का जो मेसनरी वर्क हुआ है वो कंप्लीट हो गया है। अभी उसके ऊपर हमें जाके roofing का जितना भी structure है वो पूरा बनाना है और उसके बाद उसके ऊपर मिनरल रूफ टाइल लगानी है। तो फिर चलेंगे हम डायरेक्ट साइट पे और जाके देख लेंगे कि structure कैसे बनता है और उसके बाद जो रूफ टाइल लगती है वो कैसी लगती है।
क्लाइंट ने ये इमेज दी थी और बोला था कि कुछ इस तरीके से उनको घर बना के चाहिए।
चलो, जैसे कि अभी हम साइट पे आए हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ पे अभी जैसे कि जो मेसनरी वर्क हुआ है वो सात फीट तक कंप्लीट हुआ है, आप देख सकते हैं चारों तरफ से। और उसके बाद अभी हम थोड़ा सा ऊपर भी जाके देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं साइड साइड पे चारों तरफ से जो मेसनरी वर्क है वो कंप्लीट हुआ है। ऊपर एक लिंटल डालना था वो भी कंप्लीट हो गया है, कॉलम के लिए सरिया जो छोड़नी थी वो भी कंप्लीट हो गया है। तो फिर यहाँ तक तो काम होना ज़रूरी है, उसके बाद हम ऊपर काम कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जब भी साइट पे काम चालू करना रहता है तो फिर जो भी स्टील वर्क काम करना है तो फिर जितने भी पाइप रहेंगे या फिर एंगल्स रहेंगे तो फिर उसको एक कोट जो है वो प्राइमर का देना ज़रूरी है, जो कि जिसको हम काफ़ी बार रेड ऑक्साइड बोलते हैं। उसके बाद ही हम काम चालू करेंगे तो फिर बढ़िया रहेगा, वरना पानी वगैरह लग के उसको जंग पकड़ना बहुत ही ईजी हो जाएगा, तो फिर बाद में वो जंग निकलना बहुत मुश्किल हो सकता है। तो फिर ये एक सबसे इम्पोर्टेंट काम है जो कि जो कि आप करके ये आगे से साइट चालू कर सकते हैं। पहले तो हमें यहाँ पे लिंटल के ऊपर बिल्कुल ट्रस लगा के लेने हैं। ये देखिए यहाँ पे ट्रस जो है वो दो इंच बाई चार इंच के हैं और उसकी थिकनेस करीब तीन एम एम है। आप देख सकते हैं बिल्कुल लिंटल के ऊपर लगाए गए हैं इसको, और उसके ऊपर राफ्टर भी लगाए गए हैं फिलहाल तो। ये देख सकते हैं दीवार के बाहर करीब सात फीट की रिक्वायरमेंट थी तो फिर दीवार के बाहर भी सात फीट निकाले गए हैं। और ये सेंटर वाला है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। और उसके ऊपर जो राफ्टर लगाने थे हर चार फीट के ऊपर वो भी लगा के हो गए, तो उसका भी आप डिज़ाइन देख सकते हैं। ये साइड में थोड़ा सा कॉलम एक्स्ट्रा बिल्ट हो गया था तो फिर वो ऊपर से तो तोड़ा जाएगा बाद में। और ये देखिए नीचे से भी, और एक वो जो दूसरी बाजू है वहाँ का राफ्टर है। ये जो राफ्टर दिख रहा है आपको बिल्कुल, हाँ ये ये और राफ्टर है जो पीछे वाला राफ्टर है। तो फिर यहाँ पे अभी तीन सॉरी ट्रस है जो अभी तीन ट्रस लग गए यहाँ पे, एक बीच में है और एक सामने की तरफ है और एक पीछे की तरफ में, और उसके ऊपर से राफ्टर रन हो गए हैं हर चार चार फीट के ऊपर। देख सकते हैं यहाँ पे हर चार फीट के ऊपर एक ट्रस जो राफ्टर है वो लग गया है। यहाँ पे हमारे पास दो दीवार के बीच में जो अंतर है वो करीब थर्टी सिक्स फीट का है, तो इसके लिए हमें कोई सपोर्ट नहीं है, इसीलिए हमने यहाँ पे एक कैंची बनाई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर वेल्डिंग हो रहा है अल्टरनेट। तो फिर कुछ इस तरीके से हमें एक जो कैंची है वैसे वहाँ पे करीब दो जगह पे लगने वाली थी, तो वो बना के ली है हमने। और उसकी जो साइज़ रहेगी वो जो दोनों तरफ जो पाइप है वो करीब तीन इंच बाई तीन इंच के पाइप है और उसकी थिकनेस जो है वो तीन एम एम है। और जो बीच में जो पाइप लगने वाले हैं वो दो इंच बाई दो इंच के है और उसकी थिकनेस करीब two point five M M है। तो ये स्ट्रेट एकदम बन गई है अपनी कैंची। और अभी हम देखेंगे कि कैंची हम कैसे लगा सकते हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप, बहुत ही बढ़िया तरीके से लगा रहे हैं ये लोग। एक जगह से पहले ऊपर उठा के लगाएंगे और वहाँ पे फिक्स करने के बाद दूसरी जगह से ऊपर ले लेंगे और उसको बाद में अलाइन किया जाएगा। ये देख सकते हैं, एक साइड से कैंची को उठा के कॉलम को प्रॉपर बांध दिया गया है ताकि कैंची जगह से हिलेगी नहीं, और दूसरी साइड से उसको इजीली लगाएंगे और बाद में उसको अलाइन किया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए एक जगह से ऊपर उठाई है। अभी हम यहाँ पे दूसरी साइड से कैंची को कॉलम के ऊपर रखेंगे और उसको अलाइन करेंगे ताकि उसके ऊपर राफ्टर जो लगेंगे वो एकदम बढ़िया तरीके से लगेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे। पहले तो हमें जहाँ पे राफ्टर लगाने हैं बिल्कुल उसके लिए कुछ लाइन दूरी वगैरह लगा के पहले उसकी टेस्ट लेनी चाहिए कि कहाँ तक आ रहा है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाइन डोरी लगाई गई है कॉलम को कहाँ से क्रॉस करेगी, ऊपर से डायरेक्टली नीचे तक। अभी वो नीचे यहाँ पे जो नीचे वाला ट्रस है यहाँ पे रेस्ट हो जाएगी। तो उसके हिसाब से पहले लाइन दूरी बना के एक बार उसका टेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमारा जो भी राफ्टर लगने वाले हैं उसको एक टेम्पररी लेवल पे उसको वेल्डिंग करके रखना है और बाद में फिर से एक बार उनकी लेवल वगैरह चेक करनी है और उसके बाद ही आगे वाला काम हो जाएगा। देखिए ये जगह अलग-अलग जगह पे अलग-अलग जो राफ्टर लगाए जा रहे हैं उसकी कुछ वीडियोज़ हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। जहाँ जहाँ पे भी हमें अलग-अलग जगह पे काम करना है वहाँ पे अलग-अलग उसके लेवल है या फिर उसके अलग-अलग एंगल है, डिग्रीज अलग-अलग है, तो उसी के अकॉर्डिंगली वहाँ पे काम है। क्योंकि यहाँ पे जितने भी स्लोप्स है वो हर एक स्लोप अलग डिग्री में है, तो फिर उसके आ, मतलब ऐसी जगह पे काम करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम जाता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जगह काफ़ी जगह पे ऐसे सपोर्ट्स भी लेने की ज़रूरत पड़ती है, तो बिल्कुल इस तरीके से सपोर्ट भी लिए गए हैं। राफ्टर का काम जैसे ही पूरा हो जाएगा तो फिर ऐसे कुछ आपको होलो पोर्शंस दिख सकते हैं। काफ़ी बार ये होलो पोर्शंस इसलिए आ जाते हैं क्योंकि दो स्लोप के डिग्री में अगर फ़र्क रहेगा, मतलब अगर सत्रह डिग्री के दोनों स्लोप रहेंगे तो कोई ऐसा फ़र्क नहीं दिखेगा आपको, या फिर ऐसे होलो सेक्शंस नहीं दिखेंगे आपको यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे तो फिर ऐसे ऑफसेट तभी आ जाएंगे जब दो स्लोप अलग अलग डिग्री में हो। मतलब अभी यहाँ पे हमने चेक किया था तो ये जो पहले वाला जो स्लोप है वो करीब फिफ्टी फाइव डिग्री है और जो दूसरे साइड का ये जो स्लोप है अभी आप जो राफ्टर देख रहे हैं तो वो जो डिग्री है वो करीब सत्रह डिग्री है। तो फिर दोनों में डिग्री में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है, तो फिर ऐसे ओलो सेक्शंस आ सकते हैं। तो फिर अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर आप चाहिए तो आप वहाँ पे पैक करके ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें।
राफ्टर का पूरा काम होने के बाद जो परलिन लगानी थी वो अभी लगाई गई है। परलिन का जो डिस्टेंस है सेंटर टू सेंटर रहेगा वो करीब तेरह से साढ़े तेरह इंच के बीच में ही रहेगा। ये देख सकते हैं आप। एक साइड का जो स्लोप है वो करीब फिफ्टी फाइव डिग्री है, बाकी का ये जो सामने वाला जो स्लोप है वो करीब ट्वेंटी डिग्री है और उसके बिल्कुल पीछे वाला जो स्लोप है उसको करीब अठारह डिग्री में मिलाया गया है। तो कुछ इस तरीके से अभी ये जो परलिन है वो लगाई गई है। जो दीवार में जो दीवार के बाजू में लगानी है तो बिल्कुल कुछ इस तरीके से परलिन आपको जाके वहाँ पे चिपकानी है ताकि वहाँ पे टाइल इजीली रेस्ट हो सके। शायद यहाँ से आपको थोड़ा सा ऊपर से अगर देखने के बाद पता चल जाएगा कि पाई जो परलिन आने वाली है तो ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल दीवार को चिपक के है। तो फिर वैसे ही होना बहुत ज़रूरी है। परलिन का काम ख़त्म होने के बाद हमें पहले तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो भी दीवारें हैं घर के अंदर से आने वाली है वो पूरी दीवारें बना के उसका प्लास्टर होना बहुत ज़रूरी है। अगर वैसे नहीं होता है, दीवार वगैरह नहीं बनती है तो फिर बाद में दीवार बांधना वहाँ पे भी थोड़ा सा मुश्किल आ जाता है और या फिर प्लास्टर करने के बाद टाइलें थोड़ी सी अंदर से गंदी हो सकती है। तो फिर बढ़िया रहेगा कि पहले जो भी मेसनरी वर्क है वो अंदर से जो भी काम करना है वो पहले ख़त्म कीजिए ताकि ये बढ़िया रहेगा। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल कुछ इस तरीके से हमें पहले वो कंप्लीट करके लेना है और बाद में ही हमें अपना काम करना है। जनरली हम जो राफ्टर यूज़ करते हैं वो दो इंच बाई चार इंच के होते हैं और जिसकी थिकनेस रहती है करीब two point five M M और जो परलिन यूज़ करते हैं वो एक इंच बाय एक इंच के और जिसकी थिकनेस है यहाँ पे one point six M M. अगर हो सकता है कि उसके अगर परलिन की जो साइज़ है वो एक इंच बाय दो इंच भी रहती है तो फिर और भी बढ़िया हो जाता है। दो राफ्टर के बीच में जो अंतर रहेगा वो सेंटर टू सेंटर चार फीट होना चाहिए, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वरना परलिन हो सकती है सैग हो जाए और टाइल टूट जाए। और दो परलिन के बीच में जो अंतर होता है वो मिनरल टाइल के लिए साढ़े तेरह इंच से ऊपर होना नहीं चाहिए, अगर उससे ज़्यादा होता है तो फिर वो गलत है। और जहाँ पे भी रीज आ जाती है, यहाँ पे यहाँ पे देख रहे हैं तो फिर रीज लाइन में दो परलिन के बीच में दो या तीन से दो से तीन इंच तक का ही अंतर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जहाँ पे भी रीज बैठने वाले बिल्कुल इस तरीके से वो कटिंग होना चाहिए, ये देख सकते हैं आप।
बिल्कुल ऐसे ही कटिंग होना चाहिए परलिन का, तभी वो परलिन सही है। अदरवाइज़ अगर वो परलिन पहले ही ख़त्म हो रही है तो फिर हो सकता है कि वहाँ पे लास्ट वाली टाइल जो है वो सही तरीके से रेस्ट ना हो और हो सकता है कि काम होने के बाद कभी-कभी वो गिर भी जाएगी। तो फिर ऐसा नहीं होना चाहिए, आप ध्यान रखिए अगर आप खुद काम कर रहे हैं तो। जैसे कि यहाँ पे अभी हम देख रहे हैं जहाँ पे टाइल आ जाएगी उसके ऊपर बिल्कुल प्लास्टर होना ज़रूरी है, तो फिर ऐसे ही प्लास्टर कंप्लीट करके बाद में काम चालू कीजिए। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि कुछ इस तरीके से हमें पहले से ही अगर वो पूरा फिनिश मिलता है तो फिर उसके ऊपर जो भी हम काम करेंगे वो बढ़िया रहेगा। और प्लास्टर होने के बाद ऐसे हम उसको जो structure है उसको हम एक या दो फिर कोट लगा के उसको पेंट किया जा सकता है। यहाँ पे अभी हम क्लाइंट के हिसाब से हम उसको सिल्वर कलर लगा के ले रहे हैं और ताकि वो आगे जाके जंग ना पकड़े और मेंटेनेंस ना आ जाए। तो फिर उसको पेंट करने के बाद हम इसके ऊपर इजीली टाइल लगा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो स्लोप है, उसके बीच में जो दीवार आती है उसको सही तरीके से प्लास्टर करके लिया गया है ताकि आगे जाके कोई वहाँ पे दिक्कत ना आए, या फिर वहाँ पे प्लास्टर करना तो और भी मुश्किल काम हो सकता है। डायरेक्टली वो मटेरियल जो भी है मोटर टाइल के ऊपर गिर जाएगा तो फिर टाइल साफ़ करना वो बहुत ही मुश्किल का काम रहता है। तो फिर आप अगर ऐसा कुछ काम कर रहे हैं तो फिर ध्यान रखिए कि टाइल के ऊपर अगर कोई भी कंस्ट्रक्शन होने वाला है तो फिर पहले टाइल मत लगाइए, पहले ऊपर का काम पूरा करके ले लीजिए, सीमेंट का हो या फिर कोई भी, और बाद में ही अपना काम कीजिए। यहाँ पे हम देख सकते हैं बीच में कैप भी निकाली गई है। अगर ऐसे कुछ कैप बनानी है तो फिर बहुत ही ध्यान रख के काम करना पड़ता है, क्योंकि बीच में गटर भी आ जाते हैं नीचे की साइड में। तो फिर अगर वो कहाँ पे अगर कुछ गलती हो गई तो लीकेज तो तय है। तो फिर ये ध्यान में रखिए। और जो भी कंस्ट्रक्शन हम कर रहे हैं तो उसमें जो भी दीवारें बननी है या फिर उसका प्लास्टिंग है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जब भी ऐसे कुछ हम काम कर रहे हैं तो। यहाँ पे देख सकते हैं हम उसको जो कोटिंग है वो दो कोट किए गए हैं। पहले एक बार सिल्वर कोट और बाद में सेम ही कोट है, लेकिन अभी ये तो फर्स्ट कोट चालू हो गया है। जनरली हम रोलर या फिर ब्रश से यूज़ कर सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पे। उसको पेंटिंग वगैरह करना तो वैसे तो इजी रहता है, ऊपर से हम इजीली उसको पेंट भी कर सकते हैं चारों तरफ से। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं टाइल पूरी लगा के हो गई है अंदर की तरफ से। यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ पे एक भी कॉलम नहीं लगाया गया है, करीब 36 फीट का अंतर है, पूरा कैंची से मैनेज किया गया है काफ़ी बढ़िया तरीके से। ये बिल्डिंग की पीछे की साइड में है, ये है बिल्डिंग के सामने वाली साइड, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
जो प्लास्टिंग वगैरह करके लिया है एकदम परफेक्ट है, टाइल टाइल टू टाइल करके लिया है ताकि वहाँ से कोई गैप भी नहीं है। और ये देख सकते हैं आप, दिखने में भी काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। ये पीछे के साइड में भी जितना भी प्लास्टर वगैरह किया है एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर करके लिया है। आप ये देख सकते हैं परलिन जो है वो हर साढ़े तेरह इंच के ऊपर लगाई गई है। ये पहली वाली जो परलिन है वो डबल होनी चाहिए जो हमेशा, और ये वाली है ये एक एक इंच होनी चाहिए, एक इंच बाई एक इंच की। ये अभी बीच में कैंची आ गई है और आगे पूरी परलिन जितनी भी है वो एक इंच बाई एक इंच की है। और एक देख सकते हैं आप यहाँ पे दीवार के आसपास तो फिर एकदम बढ़िया सा जॉइंट हो गया है। ये थोड़ा सा अंदर से भी हम देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लुक आ गया है अंदर की तरफ से। अंदर वैली के लिए जो शीट लगाई गई है ये भी आपको दिख रही है यहाँ पे। हर चार चार फीट के ऊपर जो राफ्टर लगाए गए हैं, परलिन है, वो आपको सही तरीके से दिख रहे हैं। यहाँ पे जो सामने वाले एक कैप है, जो कैप के बीच में बिल्कुल एक विंडो ली गई है, जिसकी वजह से सनलाइट जो है वो काफ़ी बढ़िया आ जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वैली लगाई गई है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल अदा करेगी, क्योंकि जो दो स्लोप के ऊपर से पानी आ जाएगा वो ये वैली के ऊपर आ जाएगा और वहीं से वो बाहर निकलेगा। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वैली लगाना, और सबसे ज़्यादा उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो लगाना सही तरीके से। और उसमें छोटी भी गलती हो जाती है तो फिर हो सकता है कि पानी अंदर की तरफ आ जाए। यहाँ पे हमें ग्लास टाइल भी लगानी थी जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे कि नीचे से ही कि ऊपर से कैसे ग्लास टाइल लगाई जाती है। ये देख सकते हैं आप, एक टाइल निकाली गई और बिल्कुल वहाँ पे एक ग्लास टाइल रिप्लेस की गई है। ग्लास टाइल में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो सनलाइट है वो बाहर से अंदर आ जाएगी, ताकि आपको जो अंदर जो लाइट का इफ़ेक्ट है वो हंड्रेड परसेंट मिले और उसके लिए ज़्यादा ग्लास टाइल लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देख सकते हैं अभी ये ग्लास टाइल लगाने के बाद बिल्कुल सेम ही इफ़ेक्ट रहेगा जब कि हमने टाइल निकाली थी और अभी का जो इफ़ेक्ट है आप देख सकते हैं सेम ही है, सेम। और काफ़ी काफ़ी बढ़िया तरीके से अंदर सनलाइट आ रही है अभी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टाइल के नीचे का जो हिस्सा है वो अभी तक प्लास्टर से नहीं भरा गया है, तो फिर वो इतना सही नहीं दिखेगा आपको, तो फिर ये भरना बहुत ज़रूरी है। और ये अभी भरने के बाद देख लीजिए तो फिर दोनों में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। तो फिर ये जो फिनिशिंग है ये फिनिशिंग वर्क होना चाहिए जो कि साइड पे बहुत ज़रूरी है, और तभी उसका लुक सही आ जाएगा। आप देख सकते हैं चारों तरफ से।
जैसे कि अभी हम घर के अंदर से देख रहे थे, एक ग्लास टाइल लगाई गई थी, आप ये देख सकते हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंट है और पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे भी ग्लास टाइल है ऐसे। ये देखिए हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंट है, अंदर से विंडो भी दिख रही है, ये देख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया एक प्रोडक्ट है, उसके ऊपर हम इजीली चल सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, टूटने के कोई चांसेस नहीं है। यहाँ पे एक लोगो भी कंपनी का दिख रहा है आपको। जैसे कि अभी हम यहाँ पे देख रहे हैं ग्लास टाइल लगी हुई है, करीब एक हॉल है जो जहाँ पे चार टाइलें लगाई गई है। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे सनलाइट अंदर आ रही है, देख सकते हैं आप। और यहाँ पे अभी ये जो पूरा रूफ है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। अभी हम देख सकते हैं यहाँ पे देख लीजिए कि जो टाइलें लगाई गई है ये स्ट्रेट लाइन टू लाइन लगाई गई है और अभी परफेक्ट है। आ, उसके बाजू में जितने भी रिजेस वगैरह लगाई गए हैं ये तो फिर रिजेस मोटर में लगाए गए और उसको काफ़ी तरीके से फिनिश करके उसको कलर भी लगाया गया है। जैसे कि यहाँ पे अभी जो आपको फिनिशिंग दिख रहा है एकदम बढ़िया और परफेक्ट फिनिशिंग दिख रहा है। ऑरेंज कलर की ये टाइल है, आप रीज वगैरह देख सकते हैं यहाँ पे एकदम स्ट्रेट टू स्ट्रेट लाइन है। काफ़ी अलग अलग एंगल्स में यहाँ पे स्लोप है, आप यहाँ पे रीज देख सकते हैं या फिर जो भी बाज वगैरह है ये भी काफ़ी बढ़िया लगे हैं। ये है लास्ट में रीज एंड है और इसके ऊपर हम इजीली चल चल सकते हैं, जिसकी वजह से टाइल टूटने के कोई चांस नहीं है। यहाँ पे हमने बीच बीच में ग्लास टाइल जो डाली गई है ये भी आपको दिख रही है। काफ़ी बढ़िया तरीके से उसका फिनिशिंग हुआ है, आप देख सकते हैं जो बाज लगाई है काफ़ी बढ़िया तरीके से लगाई है। काफ़ी सुंदर रूफ हो गया ये और बढ़िया स्टडी भी है। यहाँ पे ये देख लीजिए कि यहाँ पे एक वैली भी है दोनों तरफ से, तो ये वैली के अंदर वैली शीट लगाई गई है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है पानी बाहर निकालने के लिए। यहाँ पे जो मैं कैप दिखा रहा था जब हमारा फैब्रिकेशन का काम चालू था, ये देखिए काफ़ी बढ़िया तरीके से एक roofing बन गया है। जहाँ जहाँ पे भी फिनिशिंग की ज़रूरत थी वहाँ पे फिनिशिंग किया गया है। जहाँ जहाँ पे दीवार आ गई है, ऐसे अपार्टमेंट एरिया है, वहाँ पे सीमेंट से उसको प्रॉपर सील किया गया है ताकि पानी अंदर जाने के कोई चांस ना रहे। एक देख सकते हैं सामने से भी काफ़ी बढ़िया तरीके से उसका फिनिशिंग हो गया है। लाइन लेवल रीच बाज या फिर टाइल की अगर आप देखेंगे तो आपको एकदम बढ़िया सी दिख जाएगी। यहाँ पे काफ़ी बढ़िया तरीके से काम किया गया है। यहाँ पे उसकी जितनी भी टाइलें लगाई गई है ये ब्रेक जॉइंट में है। आप यहाँ पे भी बाज की भी फिनिशिंग देख सकते हैं, एकदम बढ़िया तरीके से है। अभी हम थोड़ा सा साइड जो है वो चारों तरफ घूम के देख लेंगे एक बार।
जिस तरीके की रिक्वायरमेंट थी क्लाइंट की, बिल्कुल उसी तरीके से ये पूरा रूफ बन गया है। जब हमारे पास ये इमेज आ गई थी इस घर की, तो फिर वो इमेज और ये घर में माइनर फ़र्क है, क्योंकि क्लाइंट ने बाद में कुछ चेंजेस किए गए थे। आपने वो पहले ही इमेज देखी थी, जैसे ही अपना वीडियो चालू हो गया तो तो बिल्कुल सेम वैसे ही घर बन गया ये, और बिल्कुल उसी तरीके से हमने भी उसको उसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत ली है और काफ़ी बढ़िया तरीके से बनाया है। आप देख सकते हैं चारों तरफ से काफ़ी सुंदर हो गया है। अभी थोड़ा सा पेंट होना बाकी है घर को, पेंट एक बार हो जाएगा तो फिर और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। कुछ इस तरीके से ये कंप्लीट हो गया है घर।
घर पूरा होने के बाद बिल्कुल कुछ इस तरीके से दिख रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
फ्रेंड्स, तो फिर आज आपने देखा है कि आ, किसी एक साइट के ऊपर अगर हम फैब्रिकेशन करके अगर उसके ऊपर मिनरल टाइल लगाते हैं तो कैसे है, एकदम बेसिक वर्क था, तो फिर आपने देखा होगा। फ्रेंड्स, अगर ये हमारा आपका वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो फिर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।